दोस्तों, देश में विपक्ष के तौर पर काम कर रही राजनीतिक पार्टियों को पहले जहां संसद के बाहर दबाया जा रहा था, तो अब मोदी जी के राज में उसी विपक्ष को संसद के अंदर भी सवाल पूछने पर दबाया और गिराया जा रहा है। जी हां दोस्तों, भारत को विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश बताने वाले मोदी जी के उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति jagdeep dhankhar ने अपनी शक्तियों का अच्छे से फायदा उठाते हुए सरकार के खिलाफ नारेबाजी और सवाल पूछने पर कानूनी कार्रवाई का बहादुरी भरा कार्य किया है, जिसे देख मोदी जी की छाती जरूर छप्पन इंच तो जरूर चौड़ी हुई होगी। तो दोस्तों, क्या है पूरी खबर, चलिए आपको बताते हैं। नमस्कार, मेरा नाम सुमित है और आप देश नीति देख रहे हैं।
देश नीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दरअसल दोस्तों, राज्यसभा के सभापति महोदय jagdeep dhankhar ने सोमवार को बारह विपक्षी सांसदों के खिलाफ मामले को जांच और रिपोर्टिंग के लिए सदन की विशेषाधिकार समिति के पास भेज दिया है, जहां इन सांसदों पर सदन के वेल पर बार-बार हंगामा करने, नारेबाजी करने और कार्यवाही को बाधित करने जैसे आरोप लगाए गए हैं। यानी दोस्तों, इन सभी बारह विपक्षी सांसदों पर विशेषाधिकार हनन के तहत कार्रवाई हो सकती है। यानी अब सरकार अपने ऊपर लग रहे आरोपों को छुपाने, दबाने के लिए विशेषाधिकार का सहारा लेकर विपक्ष के सांसदों को चुप करवाने की कोशिशों में जुटी हुई है। दोस्तों, अक्सर कहा जाता है कि एक स्वास्थ्य लोकतंत्र को मजबूत करने में विपक्ष की भी उतनी ही अहम भूमिका होती है जितनी सत्ता पर बैठी सरकार की। लेकिन देश के अंदर कैसे विपक्ष को चुप किया जा रहा है वो आप सभी देख सकते हैं। देश की विधायिका यानी संसद में ही विपक्ष सरकार से सवाल कर रही है, उसकी आलोचना कर रही है, क्योंकि बाहर तो मोदी सरकार ने सबको गोदी बना ही रखा है। जिसके बाद दोस्तों, मोदी सरकार द्वारा संसद में भी सरकार के खिलाफ बोलने पर, उनसे सवाल करने पर भी पाबंदी लगने का काम किया जा रहा है। दोस्तों, आपको बता दें कि विशेषाधिकार हनन मामले का सामना कर रहे बारह सांसदों में तीन आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह, संदीप पाठक और सुशील कुमार गुप्ता हैं, तो वहीं बाकी बचे नौ सांसद कांग्रेस पार्टी के हैं, जिसमें कुमार केतकर, फूलो देवी नेताम, इमरान प्रतापगढ़ी और शक्ति सिंह गोहिल, नारायण भाई राठवा, एल हनुमंथैया, रंजीत रंजन, नासिर हुसैन व जेबी माथेर हिशाम शामिल हैं। बताते चले कि अडानी हिंडनबर्ग मुद्दे पर और कांग्रेस सांसद रजनी पाटिल के निलंबन को रद्द करने को लेकर इन सांसदों ने सदन की कार्यवाही को बार-बार बाधित किया था, जिससे सदन को स्थगित भी करना पड़ा था। और अपनी इसी आलोचनाओं पर उठे सवालों से अपमानित राज्यसभा के सभापति jagdeep dhankhar ने संसदीय समिति से कांग्रेस और आप के 12 विपक्षी सांसदों द्वारा सदन के वैल में बार बार घुसने, नारेबाजी करने और सदन की कार्यवाही को बाधित करने के कथित विशेषाधिकार हनन की जांच करने को कहा है। दोस्तों, पीटीआई की रिपोर्ट के अनुसार 18 फरवरी के बुलेटिन में राज्यसभा सचिवालय ने कहा कि सभापति ने घोर अव्यवस्थित आचरण से उत्पन्न होने वाले विशेषाधिकार के कथित उल्लंघन के एक प्रश्न का उल्लेख किया है। इसमें यह भी कहा गया है कि बार-बार सदन के वेल में प्रवेश करने, नारेबाजी करने और लगातार जानबूझकर सदन की कार्यवाही में बाधा डालकर सभापति को सदन की बैठकों को बार-बार स्थगित करने के लिए मजबूर करके राज्यसभा के नियम और शिष्टाचार का उल्लंघन किया गया है। दोस्तों, आपको बता दें कि मोदी सरकार ने संसद में सवालों से भागते हुए कुछ ऐसा ही कांग्रेस सांसद राहुल गांधी के साथ भी किया था, जब उन्होंने अडानी हिंडनबर्ग के मुद्दे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सवाल किए थे कि आखिर अडानी मोदी का रिश्ता क्या है, जिसके बाद बौखलाई सरकार के मंत्री निशिकांत दुबे ने राहुल के खिलाफ विशेषाधिकार हनन का नोटिस देते हुए स्पीकर ओम बिरला को पत्र लिखा था। तो दोस्तों, यह है विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश और उसकी सरकार, जहां जनता को तो छोड़िए, देश का विपक्ष जिसका काम ही सरकार के कार्यों नीतियों पर सवाल खड़े करना है, उसे ही संसद में आज बोलने पर कानून का डंडा झेलना पड़ रहा है। क्या मोदी जी और उनकी भाजपा सरकार इसी अमृतकाल की बात कर रही है? बहरहाल दोस्तों, बड़ा सवाल तो यह भी उठता है कि इस मामले पर सदन की विशेषाधिकार समिति क्या बड़ा फैसला लेती है। फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी देश से जुड़ी बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल देशनीति को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें। नमस्कार।
आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए महत्वपूर्ण है। देश नीति को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।